तो दोस्तों आप कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप सब बहुत मस्त होंगे। तो मैं सुबह सुबह आ चुका था इधर पोखरा की तरफ, तो देखा कि एक उल्लू बच चुका है जाल में।
खड़ा हो जा खड़ा हो जा खड़ा हो जा।
तो आप लोग को दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ और उल्लू को बचाने का प्रयास करूँगा। जब तक आप लोग अंत तक वीडियो में बने रहिए। और देखिए अधमरू हो चुका है और मैं उस और अपने से उड़ के भागने लगा।
का खोल कोनो दोसर जानवर मार मत दे। चलो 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 आओ आओ।
अब भागते भागते मैं सोचा कि यहीं पे रुकेगा, थोड़ा शांत होगा, पर ये अपना भागने की वजह से इतना डर चुका था आदमी के पास से, तो पानी में गिर चुका। और पानी में गिरने के बाद और प्रॉब्लम खड़ी हो गई। तब तक मैं सोचा कि किसी और बच्चे को बुलाऊं, क्योंकि मुझे जाने पर बहुत ज़्यादा पानी था, क्योंकि डूबा पानी है इसमें, और उसका पंख भी भीज गया। तो फिर मैं किसी और को बुलाकर उसको बचाने का कोशिश करूँगा। तब तक आप लोग अंत तक वीडियो में बने रहिए और मैं दिखाना चाहता हूँ कि कैसे कहाँ पर बजा था और कैसे इसको बचाया जा रहा है। और देखिए पैर पूरा घायल हो गया था और पंख भी भीज गया, पानी में ज़्यादा चल गया। अब छुपने का प्रयास कर रहा है। तब तक मैं उल्लू को बचा के लेके आ रहा हूँ। देख रहे हैं आप लोग पैर पैर कितना लाल हो चुका है। एक पैर पूरा डैमेज हो गया है क्योंकि जाल में बच गया था। जाल के वजन बजने के कारण वो पूरा अपना चार पाँच राउंड मार लिया था पैर में। और आँख देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त आँख होता है उल्लू का, और आँख इतना ज़बरदस्त है, पीला और ब्लैक पूरा ज़बरदस्त आँख होता है। और दिन में उल्लू को दिखाई नहीं देता है, इसके वजह से कहीं कहीं भाग जा रहा है। तब तक मैं इसको सुरक्षित जगह रखने का प्रयास करूँगा। जब तक मैं लेके चल दिया हूँ और यहाँ पे स्कूल एक है, वहाँ पे उसको रखूँगा और वहाँ पे सुरक्षित रहेगा, क्योंकि कोई जानवर उस छुएगा नहीं। और हम लोग चल दिए हैं लेकर बचा कर, और पगडंडी है, पगडंडी के माध्यम से जा रहे हैं क्योंकि चारों बगल पानी हो चुका है। और पूरा देख रहे हैं आप लोग पैर ख़राब हो चुका है, बेचारा इतना कष्ट में था, इसलिए मुझे देखा नहीं गया। इसकी वजह से मैं जाल से बचाया हूँ, क्योंकि एक पैर पूरा बच चुका था और मैं पकड़ने जा रहा था तो काट भी रहा था, जो कि बहुत कठिनाइयों की वजह से हम खुद को मान लीजिए कि डर ख़त्म करके जाके पकड़ के उसको कैसे भी बचाए हुए हैं। और लेके आप लोग को दिखाता हूँ वीडियो में कि कैसे कैसे क्या हुआ था। शुरू में देखिए यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, वहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा हो कि जाल में बच चुका है। और बजने के बाद हम लोग वहाँ पे जाएंगे और वहाँ थोड़ा सा पानी अंदर है, अंदर ढुकना पड़ेगा और जाल खोल के घुसा जाएगा। और जाल टूटता नहीं है, बहुत प्रॉब्लम हो जाता है। और मुझे पानी में ढुकना पड़ता है थोड़ा सा, तो पानी में ढुक के मैं बचाऊंगा। आप लोग देख सकते हैं वीडियो में जब हम लोग को देख कर कितना आ, भागने का प्रयास कर रहा है, क्योंकि वो समझ रहा है कि कोई मुझे मारने के लिए या कुछ पकड़ के लेके जाने के लिए। कोई भी जानवर इंसान से डरता है, क्योंकि सोच रहा है कि हमला कोई करेगा, और ये समझ रहा है कि हमला करने वाला कोई आ गया है। और कितना लोग चिड़ई मार के खाते हैं, इसके वजह से वो भी बेचारा अपना जान बचाने के लिए डर रहा है। पर ये क्या कर सकता है, पैर ही बच गया है और कोई काम नहीं कर। देख रहे हैं आप लोग, जूम करके मैं दिखाया हूँ आपको। और आप लोग ऐसे ही वीडियो में बने रहिए आगे तक, और मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको दिखाने का प्रयास करूँगा।
कि कैसे क्या होता है जा, जानवर बस जाता है तो। अब आप लोग देख सकते हैं चारों बगल से जा, जाल लगाया गया है ऊपर, क्योंकि दूसरा जानवर आके मछली खा जाता है, इसकी वजह से जाल लगाया गया है। और रात में पता नहीं कैसे आके बच गया है और ये प्रॉब्लम हो गया है। और देखिए कितना ज़्यादा छपटा रहा है, छपटाने की वजह से दिक्कत हो गया है। और हिंदू धर्म में ullu को लक्ष्मी माना जाता है और लक्ष्मी को बचाना ज़रूरी है। और देख रहे हैं हम आगे जाके वीडियो में क्या करते हैं और सोचे कि अब घुस रहे हैं, मोबाइल किसी और को धराते हैं और मैं पानी में घुस रहा हूँ और पानी में घुस के बचाने का प्रयास करूँगा। तब तक आप लोग वीडियो में ऐसे ही बने रहिए और अंत तक ज़रूर देखिएगा। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग के पास ullu जब देखे होंगे तो आप लोग को काटता भी है और दिक्कत भी होता है, क्योंकि मैं जब पकड़ा ullu को तो ये पाजा मारने लगा, पूरा मेरा हाथ पकड़ लिया था और ठोर ज़बरदस्त होता है, ठोर के माध्यम से काट भी रहा था, पर थोड़ा सा मैं पास में गया पर अधमधुर हो चुका था, इसके वजह से वो कुछ कर नहीं रहा था, नहीं तो ज़िंदा रहता। और ये ज़िंदा भी है और जो मान लीजिए कि कुछ प्रॉब्लम में नहीं रहता है तो और प्रॉब्लम करता है। तो आप लोग देख सकते हैं कि मैं छुड़ा रहा हूँ और वीडियो थोड़ा सा करने में प्रॉब्लम हो गया उनको, क्योंकि उनको वीडियो करने नहीं आता है। और जाल को मैं तोड़ रहा हूँ क्योंकि अभी नया जाल है तो जाल टूट नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा बरियार है, जाल बहुत ब-, बरियार होता है। देख सकते हैं पैर कितना ख़राब हो चुका है, एक पैर डैमेज हो चुका है पूरा। और देखते हैं अब ऊपर वाले जाने हैं बचते हैं कि नहीं बचते हैं, पर मेरा जो काम है मैं कर दे रहा हूँ, क्योंकि मैं जाल से छुड़ा दे रहा हूँ और बाहर निकाल दूँगा। और जाल वाले अभी तो आए नहीं हैं, पर हम सोचे कि हम ही बचा देते हैं और इनको छुड़ाने का प्रयास में लग गए हैं। देख रहे हैं कितना जल्दी छूट जाए, पर छूट नहीं पा रहे हैं क्योंकि पूरा चारों बगल से जकड़ लिया है जाल और ये बचाने के चक्कर में पूरा अपना जाल पैर बजा लिए हैं, इसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा है और छूट नहीं रहा है, जिसकी वजह से मुझे कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। तब तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, आप लोगों को दिखाते हैं कितना फेस करना पड़ता है प्रॉब्लम जब कोई जाल में फंस जाता है कोई भी पक्षी, और पानी होता है नीचा, उम, पाँख होता है, थोड़ा सा इधर उधर कीजिएगा तो आप ही खुद पानी में चल जाइएगा, इस वजह से आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। और मैं निकाल लिया हूँ फाइनली, और फाइनल निकाल के लेके जा रहा हूँ और लेके जाऊँगा और आप लोग को दिखाऊँगा कहाँ पे रखता हूँ और कैसे क्या होता है इसको। और कोशिश करूँगा कि बच जाए, सुरक्षित जगह पे ले जाके छोड़ूँगा और वहाँ से आप लोगों को दिखाऊँगा कि कैसे क्या इनको वीडियो में प्रॉब्लम नहीं हो। और देख सकते हैं चारों बगल जाल बनाया है और आँख ज़बरदस्त है और देखने में एकदम भयानक लग रहा है और भयानक ज़बरदस्त सीन।
खड़ा हो जा खड़ा हो जा खड़ा हो जा। अब बोलो का कर कोनो दोसर जानवर मार मत दे। हम्म, चलो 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 आओ आओ आओ।
स्कूल पर धो दिया। ओ, ओ, ओ,
अब ये पानी में गिर जाते हैं। पानी में गिरने के बाद अब क्या करें हम, पानी में गिरने के बाद अब मुझसे तो घुसा नहीं जाएगा।
गिर जाए त गंजिया।
मैं किसी और बच्चा को बुला रहा हूँ और बुलाकर आप लोग को निकलवाऊँगा। निकलवा कर फिर उसको बाहर करूँगा। बाहर करके उसके बाद फिर दूसरे जगह सुरक्षित रखा जाएगा। और देखिए क्या होता है, क्योंकि पानी में जाने की वजह से मुझे और प्रॉब्लम हो गया, क्योंकि उतना दूर से बचा के लाए और फिर पानी में गिर गए। हम सोचे कि थोड़ा चलेंगे थोड़ा फुर्ती आ जाएगा, पर ये तो और प्रॉब्लम डाल दिए। और देखिए स्कूल में मैं लेके चला आया हूँ, वो स्कूल में इनको सुरक्षित धर दूंगा छाजाओं पे कि कोई जानवर दूसरा हमला ना करे।
है करकटे पर धो दिया। ये तो गिर जाई अंदरवा में रही तो।
और थोड़ा सा इनके पास पावर आ जाएगा, पंख भीग चुका है, थोड़ा पंख सूख जाएगा तो अपने से खुद से उड़ के चले जाएंगे।
चलो जा।
उसके बाद देखा जाएगा क्या होता है, फिर जाके देखते हैं हम एक दो घंटे के बाद ये सुरक्षित है कि नहीं।
जा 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 चल गलो।
छाजा पे रख दिए हैं। तब तक आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर कीजिए।